Hello students, next numerical start करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, तो ये बेस्ड है quantisation ऑफ चार्ज पे। तो देखो इसके अंदर क्या बोला है, a metal sphere has a charge of minus six point five microcoulomb. Q दे दिया minus six point five microcoulomb. When five into ten raise to power thirteen electrons are removed from the sphere. Sphere से कितने इलेक्ट्रॉन रिमूव किए, एन की वैल्यू है five into ten raise to power thirteen. What would be the net charge on it. तो इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करने के बाद कितना चार्ज होगा ये हमें बताना है। तो सोल्व करते हैं इसको। यहाँ पे जो गिवन है, सबसे पहले यहाँ पे चार्ज गिवन है उसको हम ले लेते हैं क्यू वन। स्टार्टिंग में जो चार्ज था उसको ले लिया minus six point five micro coulomb, clear. और सेकंड उन्होंने पूछा है कि जब इलेक्ट्रॉन रिमूव करेंगे तो उसके ऊपर कितना चार्ज होगा, उसको ले लेते हैं हम सपोज क्यू टू, ठीक है। तो quantisation के लिए इक्वेशन क्या थी, एन इंटू ई। तो एन यहाँ पे कितना है, एन, एन की वैल्यू है five into ten raise to power thirteen, clear. और ई की वैल्यू हमें पता है, charge on an electron one point six ten raise to power minus nineteen, और क्या यूनिट होगी, कुलम हो जाएगी, क्लियर। अब इनको मल्टीप्लाई करो तो ये आ जाएगा eight point zero into ten raise to power nineteen में से ये माइनस कर दो तो पावर आ जाएगी माइनस सिक्स कुलम, ठीक है। और माइनस सिक्स ये क्या होता है, माइक्रो होता है, टेन की पावर माइनस सिक्स मीन्स माइक्रो, तो ये हो जाएगा eight, eight point zero micro coulomb, clear. तो ये आ गया क्यू टू, ये तो हमारे, ये हमारे पास आ गया चार्ज, ठीक है। तो नेट चार्ज पूछा इन्होंने, तो नेट चार्ज फाइंड आउट करने के लिए हमें दोनों चार्ज को एल्जेब्रिकली ऐड करना पड़ेगा, जैसे हमने प्रॉपर्टी भी की थी चार्ज की कि एडिटिविटी ऑफ चार्ज। तो नेट चार्ज ये क्या हो जाएगा, Q one plus Q two, with sign हम लेंगे। क्यू वन की वैल्यू कितना है, minus six point five microcoulomb, ठीक है। और क्यू टू क्या है, एट पॉइंट जीरो माइक्रोकुलम। तो ये माइक्रोकुलम है, ये भी माइक्रोकुलम में है, तो इन दोनों को हम ऐड कर सकते हैं। तो यानी कि इसमें से इसको माइनस करेंगे, ये माइनस का ये प्लस का, तो माइनस करके आएगा वन पॉइंट फाइव और साइन आएगा पॉजिटिव माइक्रोकुलम। तो ये आ जाएगा net charge on the sphere, clear. बताओ समझ आया नहीं, अब दोबारा से देख लेते हैं, क्लियर। देखो एक बार, metal sphere has a charge of minus six point five microcoulomb. एक मेटल का स्फीयर है जिसके ऊपर इतना चार्ज गिवन है, ठीक है। उसमें से अगर हम कुछ इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करें तो उसके ऊपर जो नेट चार्ज बचेगा वो कितना होगा, ये हमें बताना है। तो क्यू वन दिया हुआ है minus six point five microcoulomb, electron remove किए हैं इतने, एन की वैल्यू है इतनी। तो quantisation की इक्वेशन लिखो, Q two equal to N into E.
एन की वैल्यू पुट करो, ई की वैल्यू पुट करो, उसके बाद मल्टीप्लाई करो। टेन की पावर्स को अलग से, टेन की पावर क्या होती है, मल्टीप्लाई में पावर्स हमेशा क्या होती है, ऐड होती है। क्लियर है ये बात। तो ये माइनस नाइनटीन का है, ये प्लस का थर्टीन है, तो माइनस करो और साइन किसका आएगा, बड़े वाले का, साइन आ गया माइनस सिक्स और कुलम, ठीक है, ये कुलम में आ गया। क्लियर। तो क्यू टू चार्ज आ गया एट पॉइंट जीरो माइक्रो कूलम। तो इन्होंने पूछा था नेट चार्ज, ठीक है, इतना चार्ज तो पहले से इतना चार्ज है, ठीक है, इतना चार्ज और आ गया, तो नेट चार्ज कितना हुआ, Q one plus Q two, minus six point five और ये क्या है एट, तो दोनों को ऐड करो। एल्जेब्रिकली ऐड करने का मतलब होता है कि चाहे माइनस के साइन हो प्लस के साइन, तो सभी को कंसिडर करके चलेंगे। तो एट में से इसको माइनस करेंगे तो आ गया one point five micro coulomb. Clear, okay.